Hello friends, welcome back to channel of Yati classes. आज जो मैं आपके लिए कंटेंट लेकर आया हूँ, जनरली बच्चे या पेरेंट्स जब संवाद करने आते हैं तो ये लगातार हमसे पूछते हैं कि सर हम अपने बच्चे को NEET की तैयारी कराना चाहते हैं, पर मान लिया जाए अगर हम इसे बायोलॉजी दिला दें और NEET में सबका हो जाता है, ऐसा तो है नहीं, तो अगर इसका NEET में ना हुआ तो फिर इसके पास क्या ऑप्शंस हैं। जनरली जो बच्चा मैथमेटिक्स लेता है तो इंजीनियरिंग के स्कोप ज़्यादा है। अगर आईआईटी में नहीं हुआ तो एनआईटीज़ में होगा, एनआईटीज़ में नहीं हुआ तो कोई सेंट्रल फंडेड इंस्टीट्यूट्स हैं बहुत सारे, उनमें होगा, उनमें भी नहीं हुआ तो फिर प्राइवेट जोन में इतने कॉलेजेस हैं कि आपका इंजीनियरिंग में अगर बच्चा घुसा है तो इंजीनियर बनकर निकल ही जाएगा। पर डॉक्टर फील्ड ऐसी है कि भाई आपने बायो लिया है तो ये बिल्कुल संभावनाएं ज़रूरी नहीं है कि आप डॉक्टर बन ही जाए, एमबीबीएस आपको मिल ही जाए। तो अगर नहीं मिला तो उस केस में हमारा बैकअप प्लान क्या है, फिर हम क्या करेंगे, फिर उस दुविधा में मोस्टली पेरेंट्स और बच्चे थ्रू आउट रहते हैं। ऐसा नहीं है बच्चों की बायो फील्ड में आपके पास स्कोप नहीं है, स्कोप है, लेकिन कुछ स्कोप्स तो ऐसे हैं जिनके बारे में बच्चों को पता ही नहीं होता, अवेयरनेस कम है। तो आज हम उन्हीं सभी बातों पर चर्चा करेंगे कि इन केस अगर हमारा NEET में SELECTION ना हो या एमबीबीएस हमसे ना निकले तो फिर उसके बाद हमारे पास कौन-कौन से विकल्प आते हैं। ठीक है बच्चों, देखो स्कोप्स तो बहुत सारे रहते हैं। जैसे कि अगर मैं कहूं कि bachelor of homeopathic medicine and surgery, अभी तो आपने सुना होगा कि भाई आयुर्वेदिक में भी सर्जरी को मान्यता दे दी गई है, तो NEET में अगर आपका कम स्कोर भी है, है ना, तो उसमें आप अपना होम्योपैथी से कर सकते हैं, आयुर्वेदिक मेडिसिन में बैचलर कर सकते हैं, बैचलर वेटरनरी साइंसेज में। वेटरनरी साइंसेज में लोग बाग यूँ सोचते हैं कि यार वेटरनरी साइंस भी कोई डॉक्टर है क्या, लेकिन मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि इसमें गवर्नमेंट जॉब का बहुत अच्छा स्कोप रहता है। Veterinary sciences and animal husbandry, biotechnology, biomedical engineering, genetic engineering, और भी इसमें बहुत फील्ड्स रहती हैं, अभी मैं उन पर आने वाले हैं। फॉरेंसिक साइंसेज, जिसमें आपके फॉरेंसिक डिपार्टमेंट में जाते हैं लोग बाग। तो अभी हम इनको एक एक करके हम इन पर चर्चा करते हैं बच्चों। ठीक है, सबसे पहले बात करते हैं बीएससी नर्सिंग की, कि अगर मान लिया जाए कि ठीक है यार हम डॉक्टर नहीं हुए, लेकिन हमारे अंदर जज्बा तो वही है कि हम लोग बागों की केयर करना चाहते हैं, उनकी हेल्थ की केयर करना चाहते हैं, then we have the another branch that is BSc nursing. Now what BSc nursing actually do, BSc nursing में स्टूडेंट्स जो होते हैं वो पेशेंट्स की केयर करते हैं। आपने देखा होगा कि जब हम हॉस्पिटल में जाते हैं तो वहाँ पर नर्सेज होती हैं और काफ़ी काफ़ी काबिल नर्सेज होती हैं जो सर्जरी में डॉक्टर्स को सर्जरी में भी असिस्ट करती हैं और मेडिसिनल वे में भी प्रैक्टिस में भी असिस्ट करती हैं। तो वो सारी जो चीज़ें हैं नर्सेज मेल और फीमेल दोनों के लिए।
तो जो ये ब्रांच है इसे बीएससी नर्सिंग कहते हैं बच्चों, ठीक है। The course provide students with complete knowledge and skills to assist doctors in course of department like ICU में, सीसीयू में, ईआर में, ओटी में, ठीक है। ये four year under graduate course होता है। वैसे तो लगभग लगभग ये जितने भी मेडिकल कॉलेजेस हैं वहाँ पर आपको ये नर्सिंग का कोर्स मिल ही जाता है। मुख्यतः जो फेमस कॉलेजेस हैं वही अपना एएफएमसी है, एम्स है, बीएचयू है, क्रिश्चियन मेडिकल कॉलेज है, सीएमसी लुधियाना है। यहाँ पर से जो आपकी नर्सिंग मिलती है वो सबसे बेस्ट कही गई है भारत में। सेकंड ब्रांच जो आपके पास आती है फिर वो है बायोटेक्नोलॉजी। बेटा मैं इस बार में बताऊंगा कि बायोटेक्नोलॉजी बहुत शानदार ब्रांच है। अभी आपने देखा होगा कि कोरोना का जैसे समय चला तो कोरोना के समय में वैक्सीन का डेवलपमेंट, वैक्सीन का डेवलपमेंट मतलब बायोटेक्नोलॉजी है क्या, बायो प्लस टेक्नोलॉजी, बायोलॉजी भी और उसका टेक्नोलॉजी का मिक्सचर है। तो ये जो चीज़ है कि वैक्सीन का डेवलपमेंट हो रहा है, सारी चीज़ों को मिला मिलाकर चेक किया जा रहा है, देखा जा रहा है, तो वो सारी चीज़ें वायरोलॉजी यानी virus, virology is a branch of biotechnology. तो अभी तो रिसेंटली अपन ने इसकी बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त स्कोप देखा है। तो बायोटेक्नोलॉजी एक ऐसी फील्ड है जो एक इमर्जिंग फील्ड है और भारत में अभी धीरे धीरे इमर्ज हो रही है, क्योंकि हमारे पास रिसर्च सेक्टर थोड़े कम है तो इसलिए भारत में अभी स्कोप थोड़ा सा कम है। बाकी बाहर के देशों में बेइंतहा तरीके से इसके ज़बरदस्त स्कोप है। तो बीएससी बायोटेक्नोलॉजी। फिर अब जैसे अपन बीएससी बायोटेक्नोलॉजी में ही देखें, थ्री ईयर का अंडर ग्रेजुएट कोर्स होता है, बीएससी प्रोग्राम है ये आपका। और कॉलेजेस जो मेन कॉलेजेस जहाँ फेमस हैं, फर्ग्यूसन कॉलेज आप जानते हैं पुणे में। तो दोस्तों साइकोलॉजी में हम क्या करते हैं, साइकोलॉजी में हम साइकोलॉजी ऑफ पर्सन्स को समझने की कोशिश करते हैं। आजकल धीरे धीरे हम देख रहे हैं कि पहले तो इस पर इतनी डिमांड नहीं थी, लेकिन समय के साथ साथ ये फील्ड ग्रो करती चली जा रही है। अब हर मार्केट एनालाइज्ड, इवन जो आपकी प्रोफेशनल कंपनीज भी हैं, वो कंपनीज भी अपने साथ एक साइकोलॉजिस्ट को ही एक डिपार्टमेंट को रिक्रूट करती है टू अंडरस्टैंड the market कि भाई अभी क्या साइकोलॉजी चल रही है लोग बागों की। इवन आपके इलेक्शंस होते हैं, गवर्नमेंट डिसाइड, आजकल पूरा जो मार्केट चलता है, पूरा प्रोपोगंडा जो होता है, वो सब साइकोलॉजी पहले पूरा एकदम रोड मैपिंग करते हैं उसकी। तो यानी साइकोलॉजिस्ट की वैल्यू धीरे धीरे समय के साथ साथ बढ़ती चली जा रही है। तो जैसा कि अपन यहाँ पर देखें कि developmental and social psychology to research methodology, तीन ईयर का अंडर ग्रेजुएट कोर्स होता है। एवरेज फीस अराउंड साढ़े तीन लाख से पंद्रह लाख तक है। प्रोमिनेंट कॉलेजेस हैं university of Delhi, Presidency College, Jamia Millia Islamia, Stella Maris और एनआईएमएस यूनिवर्सिटी।
तो ये प्रोमिनेंट कॉलेज है। अब इसके बाद हमारे पास जो नेक्स्ट फील्ड आती है वो आती है बी फार्मा की। Now B pharma से मोस्टली हम सभी परिचित होते हैं। सबसे पहला यूज़ तो हम इसका यही देखते हैं कि भाई जो मेडिकल स्टोर्स चलाते हैं तो उन्हें मेडिकल स्टोर्स रन करने के लिए बी फार्मा की डिग्री चाहिए होती है। तो बी फार्मा यानी कि मेडिसिन का एक प्रॉपर जिन्हें ज्ञान होता है उन्हें हम फार्मासिस्ट कहते हैं। पर खाली मेडिसिन के अलावा भी इनके पास बहुत सारी चीज़ें होती हैं, लाइक ड्रग डेवलपमेंट में जा सकते हैं, फार्माकोलॉजी तो है ही, क्लिनिकल प्रैक्टिस जो होती है ये उसमें भी जा सकते हैं। ठीक है, प्रोमिनेंट कॉलेजेज हैं institute of chemical technology, BITS Mesra, GSS college of pharmacy, Assam university, Madras medical college. These are the prominent colleges in India. ठीक है बच्चों, आगे है अपना सबसे बढ़िया जो मैं अभी आने वाले समय के लिए कहूँगा, that is BSc in agricultural science. मैं इसे क्यों बढ़िया कह रहा हूँ, पहले तो लोग बागों को कोई ब्रांच ही समझ में नहीं आ रही थी कि यार ये एग्रीकल्चरल साइंस मतलब ये भी कोई ब्रांच हुई क्या, मतलब इसमें एग्रीकल्चर में क्या सिखाते होंगे। लेकिन समय के साथ साथ अगर आप देखेंगे तो एग्रीकल्चरल अभी जो खेती हो रही है ना बच्चों, वो खेती अब वैसी खेती नहीं है जो पुराने समय में हो रही थी। मतलब उस खेती में तो लोग बाग बस पिसे हुए हैं ना, पूरे जीवन भर बस खाना पीना चल रहा है, कमाई बहुत ज़्यादा नहीं हो रही। पर आज के क्षेत्र में अगर आप देखें तो एक बड़ी मॉडर्न तरीके से एग्रीकल्चर किया जा रहा है और धीरे धीरे ये चीज़ बढ़ती चली आ रही है जैसे जैसे नॉलेज बढ़ रही है। आपने देखा होगा एक पॉली फार्मिंग करके कहते हैं, जिसमें कि एक पूरा जो क्षेत्र होता है गांव का, जिसे एक पूरा पॉली एक पॉलीथीन से ढक दिया जाता है, उसके अंदर खेती की जाती है। तो विदाउट सॉइल भी खेती हो रही है एकदम प्रोमिनेंट नॉलेज के साथ, और करोड़ों के टर्नओवर हो रहे हैं उनके बहुत छोटी छोटी ज़मीनों के ऊपर। तो वो सिर्फ पॉसिबल हो पा रहा है इसी ब्रांच के जरिए। Agricultural science is a multi dimensional field consisting of different technical and scientific subjects. इसका स्कोप बहुत बढ़िया है, गवर्नमेंट में तो है ही सही और प्राइवेट सेक्टर में भी। अब मैंने जैसे कहा कि धीरे धीरे अब एग्रीकल्चर इंडस्ट्री में कन्वर्ट होने लगा है। तो farm management, farm machinery, horticulture colleges जो हैं इसके, पंजाब एग्रीकल्चरल यूनिवर्सिटी है, चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी है, जीबी पंत यूनिवर्सिटी है, एग्रीकल्चर टेक्नोलॉजी की बिरसा एग्रीकल्चरल यूनिवर्सिटी है। तो ये भी एक अच्छा प्रोमिनेंट आने वाले समय के लिए एक अच्छी लाइन है। नेक्स्ट है BSc food technology. Now what is food technology बच्चों? तो फूड टेक्नोलॉजी का मतलब है कि आपने ठीक है खेतों से अब निकाल लिया, now the processing of the food, packaging of food, delivering of food, ये जो पूरा प्रोसेस है ये इसके क्षेत्र के अंदर आता है। तो अब चूंकि आप देखते हैं आप मॉल्स में जाते हैं, वहाँ पर पूरी पैकेजिंग होकर एकदम प्रोडक्ट रखा होता है। फूड की कॉस्ट अपनी मान लो दो रुपये है, लेकिन पैकेज वगैरह होकर, सप्लाई होकर, एकदम स्टोरेज वगैरह होने के बाद जब वो आप तक पहुंचता है तो पंद्रह रुपये का है। तो इसका मतलब है कि तेरह रुपये की कॉस्ट इस सेक्टर की है।
तो आप समझ पा रहे होंगे। तो three to four years under graduate course, scope दोनों में है, गवर्नमेंट में भी है, प्राइवेट में भी है। तो processing, development, manufacturing and storage of edible food and raw materials. Colleges prominent, N I I T university है, गोविंद बल्लभ पंत यूनिवर्सिटी है, एग्रीकल्चर एंड टेक्नोलॉजी की शारदा यूनिवर्सिटी है, ये प्रोमिनेंट है। नेक्स्ट है बीएससी बायोलॉजी, ये तो सबसे जनरल है कि भाई बीएससी बायोलॉजी बहुत सारे बच्चे यही करते हैं जिनका NEET में अगर रह जाते हैं तो वो बीएससी बायोलॉजी करने लगते हैं। बीएससी बायोलॉजी एक जनरल फील्ड है जिसके काफ़ी सारे सेक्टर्स आगे जाके कन्वर्ट हो जाते हैं। तो this is one of the prominent. Three to four years का आपका अंडर ग्रेजुएट कोर्स होता है, depending upon college to college. और जैसे हम जानते हैं कि टीचिंग फील्ड में जाना हो तो बीएससी बायोलॉजी करते हैं मोस्टली बालक, तो ठीक है। वर्क प्रोफाइल जेनेटिसिस्ट ज़्यादातर टेक्निकल राइटर्स में जॉब निकलती है, टैक्सोनॉमिस्ट में निकलती है, plant biochemist, advisers etcetera. This is the most general field जिसके बारे में हम सभी पता होता है। अब मैं यहाँ पर एक चार्ट शो कर रहा हूँ, इस चार्ट में वो सभी चीज़ें लिखी हुई हैं जो हमारे सामने हैं, और कुछ ऐसी भी ब्रांचेस जो मैंने अभी नहीं भी डिस्कस की, उन सभी को मैंने यहाँ पर एक बार चार्ट के थ्रू शो कर दिया है। बीएससी नर्सिंग कितने ड्यूरेशन में, जॉब क्या मिलेगी, नर्स, और average salary per annum three lakh to eight lakh की पर एनम, ठीक है। ऐसे ही बीएससी बायोटेक्नोलॉजी की इसकी सैलरी पाँच से नौ लाख हो जाती है। BSc nutrition and dietetics, human nutrition या फूड टेक्नोलॉजी, ठीक है, इनकी फाइव लाख अराउंड आपकी रहती है। बीएससी एनिमल हस्बेंड्री करेंगे डेयरिंग, तो that is two lakh to three lakhs. BSc cyber forensics, इसको मैंने वहां पर नहीं डिस्कस किया है, this is a separate branch, अभी धीरे धीरे डेवलपमेंट में है, पर इसका स्कोप है। जैसे कि आप फॉरेंसिक में जाता है, कोई भी केस आता है, बॉडी आती है पुलिस में, कहते हैं कि भाई इसे फॉरेंसिक में भेज दीजिए, तो वो उसे एकदम देख कर छानबीन करके उसमें बताते हैं कि अच्छा इसकी डेथ कब हुई, कैसे हुई, क्या कारण थे, वो सब यहाँ पर आते हैं। फॉरेंसिक साइंटिस्ट की जॉब होती है, सिक्स लाख अराउंड का पैकेज होता है। Then BSc fisheries भी होती है, मरीन बायोलॉजिस्ट होते हैं, फिशरीज साइंटिस्ट होते हैं, जो फिश रिलेटेड मरीन कार्यक्रम होते हैं उनके लिए पाँच से दस लाख का रेंज इनका है। बीएससी अभी डिस्कस किया था, कार्डियोवास्कुलर टेक्नोलॉजी है, फोर टू ट्वेंटी लाख, क्योंकि इसकी रेंज देखिए बीस लाख तक गई है, वो इसलिए क्योंकि ये जस्ट कार्डियो का मामला है और कार्डियो में सर्जन भी बहुत कमाता है और जो उसे असिस्ट करेगा वो भी बहुत कमाएगा, ठीक है। बीएससी एग्रीकल्चरल साइंस, देखिए यहाँ पर तो ये जो मैंने सैलरीज लिखी है ना, ये जनरली नौकरियों की सैलरीज हैं। मैं जबकि एग्रीकल्चर साइंस को थोड़ा सा प्रोमिनेंट इसलिए कहता हूँ क्योंकि एग्रीकल्चर साइंस अपने एग्रीकल्चर करने के हिसाब से ज़्यादा कमाई करा देगी, ठीक है। नौकरी के हिसाब से ये आपकी फाइव टू नाइन लैक्स के पैकेज में जाती है। तो BTech biomedical engineering according six lakhs, Bachelor of pharmacy B pharma, तो दो से पाँच लाख की एज ए फार्मासिस्ट आपको नौकरी मिल जाती है, या फिर आप अपना मेडिकल स्टोर खोलना चाहते हैं तो भाई उसमें आप खोल सकते हैं बी फार्मा की डिग्री के साथ। और भी हैं बैचलर ऑफ ऑक्यूपेशनल थेरेपी, उस तरीके से ऑक्यूपेशनल थेरेपिस्ट हो जाते हैं, वो फोर लाख के अराउंड पैकेज है। तो this is the overall data of like मैंने यहाँ कोशिश की है कि लगभग लगभग जो जो ब्रांचेज अपने को मिलती हैं, जो जो ऑप्शंस अपने को मिलते हैं, मैं उन सभी ऑप्शंस की चर्चा एक बार आपके सामने यहाँ पर कर दूँ। ठीक है बच्चों, तो उम्मीद है कि ये वाली वीडियो आप बायो वाले बच्चों के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो बनकर आई होगी। तो अगर आपको ये अच्छी लगी है, आपको लगा है कि हाँ हमें कुछ काम का देखने को मिला, तो इसको लाइक ज़रूर करिए और इसको फॉरवर्ड ज़रूर करिए सभी अपने मित्रों तक, और सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो तो कर ही लें। ठीक है बच्चों, thank you.